हाई गाईज स्वागत आपका मेरे यूटूब चैनल पी एस कोचिंग सेंटर में गाईज यदि आपको अंग्रेजी में कहना होगा मैंने जान बुझकर ये सब नहीं किया ओ जान बुझकर मुझे इग्नौर कर रहा था मैं जान बुझकर चुप बैठा था उन्होंने जान ब इसके लिए आपको इस ट्रक्शन पर्यों करना होगा डली रेटली जहां इसको डली वेटली ही पढ़ा जान बुझकर डली बुझकर Deliberately जान बुझ कर इसी के मदल से ऐसे वाक्यों का टांसलिशन बनाया जाता है तो चलिए पर देख लेते हैं Deliberately का पर्योग structure में कैसे किया आता है इसके बाद हम लोग example देखेंगे इसके लिए आपको structure पर्योग करना होगा सबसे पहले subject उसके बाद helping word according to tense होना चाहिए टेंस का उनसार helping word बदलते जाएगा फिर deliberately उसके बाद main word का पर्योग करेंगे यह भी टेंस का उनसार change होगा उसके बाद object और other word का पर्योग किया जाएगा ठीक है सबसे पहले हमनी का बताया subject फिर helping word deliberately main word object और other word ठीक है चली example से समझ लेते इसको वह जान बुझकर मुझे इग्नॉर कर रहा था वह जान बुझकर मुझे इग्नॉर कर रहा था देखिए किस ट्रेंस का बाख है पास्ट कॉंटियूस का तो बढ़ में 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 जोड़ना होगा तो क्या होजागा है he was deliberately ignoring me तो इस अगला एक्जामपल है उन्होंने जान बुझकर सबुत नस्ट कर दिया उन्होंने जान बुझकर सबुत नस्ट कर दिया अगला है मैंने जान बुझकर पुराना गाना गाया I deliberately sang the old song तो इस जान बुझकर उस जानवर को नुक्सान पहुचाना चाहते थे तुम जान बुचकर उस जानवर को नुकसान पहुचाना चाहते थे, यू डेलिवरेटली वांटे टू हार्म डैट एनिमल, यू डेलिवरेटली वांटे टू हार्म डैट एनिमल, तुम जान बुचकर उस जानवर को नुकसान पहुचाना चाहते थे, नेक्स्ट है, मैं जान बुझकर किसी को हट नहीं कर सकता, यह हट का मतलब दुखी करना होता है, मैं जान बुझकर किसी को दुखी नहीं कर सकता, I can't deliberately hurt anyone, I can't deliberately hurt anyone, मैं जान बुझकर किसी को दुखी नहीं कर सकता, I can't deliberately hurt anyone, next है, अगला वक के हैं, देख लिजे, उसका एक्जामपल खतम हो गया है, अगर आपको अंग्रिजी में कहना होगा, अगर ऐसी बात है, तो तुम वहां मत जाओ, एक नए structure को देख लेते हैं हम लो, इसमें दिया गया है, अगर ऐसी बात है, तो तुम वहां मत जाओ, अगर ऐसी बात है, तो मैं उससे जरूर मिलूँगा, अगर ऐसी बात है, तो तुम्हें यहां आ जाना चाहिए, तो चलिए, ऐसे वाक्यों का translation कैसे बनाया जाता है, इ अगर ऐसी बात है, तो तुम वहां मत जाओ, अगर ऐसी बात है, तो मैं उससे जरूर मिलूँगा, अगर ऐसी बात है, तो तुम्हें यहां आ जाना चाहिए, तो ऐसे वाक्यों का translation कैसे बनाते हैं, चलिए देख लेते हैं, अर्थात इन्हें अंग्रिजी में कैसे करते हैं तो इसके लिए आपको structure word पर्यों करना होगा if that's the case अगर ऐसी बात है if that's the case if that's the case जिसका अज़स होता है अगर ऐसी बात है अगर ये बात है अगर ऐसा बात है क्या हो गया if that's the case if that's the case चले देख लेते हैं इसका structure में कैसे पर्यों करते हैं सबसे पहले आपको क्या करना होगा लिखना हो if that's the case उसके बाद any sentence कोई sentence perfect होना चाहिए आप लगा सकते हैं या पहले sentence लगा करके last में लगाईए if that's the case if that's the case अगर ऐसी बात है if that's the case चलिए example समझते हैं अगर ऐसी बात है तो मैं वहाँ नहीं जाओंगा if that's the case अगर ऐसी बात है तो मैं वहाँ नहीं जाओंगा अगला example है अगर ऐसी बात है तो please हमें बताओ अगर ऐसी बात है तो please हमें बताओ if that's the case please let us know या please tell me कह सकते हैं if that's the case please let us know या please tell me if that's the case please tell me next है अगर ऐसी बात है तो तुम्हें अपना business start करना चाहिए इव दैसी बात है तो तुम मेरे बिना meeting start कर सकते हो अगर ऐसी बात है तो मेरे बिना meeting start कर सकते हो if that's the case you can start the meeting without me if that's the case you can start the meeting without me अगला example है अगर ऐसा है तो तुम जाओ if it is so you go या आप इसको कह सकते हैं if that's the case you go if it is so किसे भी से बनाया जाता है आपको मैं इसका उप्योग अगले वीडियो में बताऊंगा ठीक है if it is so का मतलब भी होता है अगर ऐसा बात है ठीक है या कहिए if that's the case you go दो तरह से इसको बना सकते हैं ठीक है मैं आपको इसका उप्योग अगले वीडियो में बताऊंगा if it is so या if that's the case ठीक है अगला इस्ट्रक्चर देखते हैं अगर आपको कहना होगा उसके यहां आने की संभावना है तो कैसे बनाएं अगर उसके पास बहूस सारे पैसे होने की संभावना है या आप कर सकते हैं उसके डॉक्टर होने की संभावना है तो ऐसे वाक्यों को आप अंगरीजी में कैसे कहेंगे चलिए इसको भी सीख लेते हैं फिर से पढ़ लिजे उसके यहां आने की संभावना है उसके पास बहुत पैसा होने की संभावना है या उसके डॉक्टर होने की करना होगा लाइकली टू जिसका होता है संभावना होना लाइकली टू अर्थार्स संभावना होना तो देखें इसका उप्यों के स्ट्ट्क्चर में कैसे करते हैं देखते हैं सबसे पहले आपको लगाना फिर भर्वन या लाइकल के बाद भी हो सकता है अब वाक्त में होना दिया होगा तो ठीक है अलाइक लिटू के बाद है लगाएंगे या रखने कर दो पैसा उसके बास हो सकता है पैसा रख सकता है तो रखने कर्थ में लाइक टू के बाद हैप कपड़ देगे या यह लगाकर के फिर लाइक देंगे तो हैप का मतलब दूसके यहां आने की समभवना है, तो he is likely to come here, he is likely to come here, मुझे जाने की समभववना है, मुझे परने की समभवना है, है आइसा बहुं सरा वाक्रांड सकते हैं अगला है मेरे अगले साल नया बिजनेस शुरू करने की समभूना है तो next year I am likely to start a new business next year I am likely to start a new business अगले तुम्हारे भाई को यह को 100 % marks प्राप्त करने की समभूणा थी तुम्हारे भाई को 100% marks प्राप्त करने की शमभूणा थी यह वाज लाइकलू टू इस लाइक लुटा मर्क्स है आप प्रोड़ला वास लाइको टूस्टेट हैं इसके टीचर होने की संध। ज़ां होने की बात होगी आप क्या करेंगे बी लगाएंगे हैं अगला है उसके अमिर इनसान होने की संध। पिर यहां होनी आ गया तो भी लएगा ही जप लुख अंग यह स्को नहीं क będę 있었ा हुनी इसका मतलब है ये जरी आप मेरे खर आ हुए तो और ही कि उत्सक्राएं इसका मतलब है येहे इसटाइड़ी आभाग देट विडवे अनडडर हूनी एस्टरिए आवाज लाइक्यम टुभी अंदर रुफ है अग्ला रे उसके पास Son पे होने की स अंहाँन है लाइक्यम टूहाभ हlateजम एक हसम राइकर का किया है ही ही जफ लाइक्यम टूहाभ हांडे टूहाभ है ही ऑस सोड पे होने की सम्ढववना है है। दो महिने के अंदर तुमहारे पास एक नई कार होने की सम्भवन के शम्भवन है। वीदिन 2मंथ चले ड़ाइ तो आज का वीडियो हम लो यही पर ख़तम कर लेते हैं फिर मिलते हां अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जय हिंद जय भारत